Hey guys welcome back to Sartaz sir ki class. भाई मैं आज आपके लिए कमाल का कलेक्शन लेकर आया हूं। यहां पर कुछ सेंटेंसेस देखिए जिनके लास्ट में पढ़ रहा है, पढ़ता है, पढ़ा, पढ़ रहा था, पढ़ेगा, पढ़ सकता है, ऐसे ऐसे वाक्य अक्सर आपकी लाइफ में आते हैं और इनकी इंग्लिश बनाने में बहुत दिक्कत होती है। बट डोंट वरी, आज इस पैटर्न की ना सिर्फ इंग्लिश बताऊंगा बल्कि इनके रूल्स भी बताऊंगा जिसके जरिए आप ऐसे सेंटेंसेस लाइफ में ढेरों बना पाएंगे। अब ये पूरा पैटर्न इंग्लिश में बनाना सीखने के लिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज रात को नौ बजे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको बनाना सिखाता हूं ये कमाल का पैटर्न। आप जरा ध्यान से देखिएगा क्योंकि बहुत कमाल कमाल की चीज आज आप सीखेंगे। आप सबसे पहले एक एक करके इन्हें बनाते हैं इनके रूल्स के साथ। पहला वाला देखिए, सबसे पहला है मुझे जाना पड़ रहा है, मुझे जाना पड़ रहा है। इसके लास्ट में आ रहा है पड़ रहा है, मुझे आना पड़ रहा है, उसे बैठना पड़ रहा है, उसे खेलना पड़ रहा है, उसे मरना पड़ रहा है। तो ये जो पड़ रहा है, पढ़ रही है, पढ़ रहे हैं, आ रहा है, इसके लिए पता है आपको क्या लगाना है? अरे वेरी सिंपल, इसके लिए आपको इज एम आर में से कोई एक चीज के साथ हैविंग टू लगाना है। हाय हाय हाय, मैं तो कह रहा हूं कितना सिंपल है यार, हैविंग टू लीजिए बन गया। चलिए आइए बनाते हैं। मुझे जाना पड़ रहा है लिखा हुआ है ना, तो सिंपली बनाएंगे I am having to go, I am having to go, बस आ गया ना समझ में। तो ऐसे आप बना लेना। अब आप बनाइए मुझे आना पड़ रहा है, I am having to come, उसे सोना पड़ रहा है, he is having to sleep, मुझे खेलना पड़ रहा है, I am having to play, ऐसे। अब आगे देखते हैं अगला पैटर्न है मुझे जाना पड़ता है। अब पढ़ रहा है नहीं है, पड़ता है। तो इस पैटर्न में लास्ट में आप नीचे लिखा हुआ देखेंगे पड़ता है। कोई भी ऐसा सेंटेंस जिसके लास्ट में पढ़ता है, पढ़ती है, पढ़ते हैं आए, मुझे जाना पड़ता है, मुझे खेलना पड़ता है, हमें सोना पड़ता है, मुझे लड़ना पड़ता है, उसे देखना पड़ता है, उसे जो है भागना पड़ता है, तो पढ़ता है पढ़ती है के लिए आपको सिंपली इसके लिए एक ही चीज लगानी है और वो है हैज टू और हैव टू। बस हैज टू और हैव टू। अब जैसे मुझे जाना पड़ता है, very simple, I have to go, I have to go, मुझे आना पड़ता है, I have to come, मुझे पढ़ना पड़ता है, I have to read, मुझे देखना पड़ता है, I have to see, तुम्हें बोलना पड़ता है, you have to speak, रानी को कपड़े धोने पड़ते हैं, Rani has to wash the clothes, ऐसे आ गया ना। अब आगे बढ़ते हैं। अब आ रहा है मुझे जाना पड़ रहा था, ये थोड़ा पास्ट में हो गया, तो ये क्या है पैटर्न देखिए, पढ़ रहा था। अब कोई भी ऐसा सेंटेंस सोचिए जिसके लास्ट में पढ़ रहा था, मुझे बोलना पड़ रहा था, उसे खेलना पड़ रहा था, हमें सोना पड़ रहा था, उसे छत पर जो है कपड़े धोने पड़ रहे थे, इस पैटर्न को हम बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे वाज और वर का, और उसके बाद having to, was were having to, simple हो गया। आओ बनाते हैं। जैसे मुझे जाना पड़ रहा था तो सिंपली हम बनाएंगे I was having to go, I was having to go. उसे आना पड़ रहा था, she was having to come. हमें पढ़ना पड़ रहा था, we were having to read. तुम्हें खेलना पड़ रहा था, you were having to play, वगैरह वगैरह। बना लोगे ना? अरे चुटके में बना लोगे, बड़ा आसान है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है मुझे जाना पड़ा। अब कोई भी ऐसा सेंटेंस जिसके लास्ट में पड़ा आ जाए, मुझे जाना पड़ा, मुझे सोना पड़ा, उसे खेलना पड़ा, हमें रोना पड़ा, बच्चों को पढ़ना पड़ा, पड़ा पड़ी पड़े, इसके लिए पता क्या लगाएंगे? बहुत बढ़िया चीज है और सिंगल चीज है, एक ही है, और वो है हैड टू, हैड टू, बस। अब जैसे मुझे जाना पड़ा तो इसे बनाएंगे I had to go, I had to go. मुझे आना पड़ा, I had to come. तुम्हें पढ़ना पड़ा, you had to study. हमें खेलना पड़ा, we had to play, वगैरह वगैरह। अब आप एक से एक बढ़िया बनाओ, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें आपको मिलती रहेंगी। हैड टू। आओ आगे बढ़ते हैं। अगला है मुझे जाना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा। अब इसके लास्ट में आप देखिए पड़ेगा आ रहा है, और कोई भी ऐसा हिंदी का वाक्य जिसके लास्ट में पड़ेगा, पड़ेगी, पड़ेंगे आए, तुम्हें जाना पड़ेगा, तुम्हें आना पड़ेगा, अरे तुम्हारा चालान हो गया, तुम्हें पैसे देने पड़ेंगे, अब तो जेल में जाना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी। अब पड़ेगा, पड़ेगी, पड़ेंगे, इस पैटर्न के लिए आप बहुत अच्छी चीज मैं आपको बताता हूं, और वो है will have to. जी हां, बस आपको will have to लगाना है और हो गया। आप बना लेते हैं तुम्हें जाना पड़ेगा, simple you will have to go, you will have to go. तुम्हें जाना पड़ेगा, you will have to go. तुम्हें आना पड़ेगा, you will have to come. तुम्हें सोना पड़ेगा, you will have to sleep. हमें नहीं जाना पड़ेगा भाई साहब, हम तो फ्री हैं, we will not have to go. Not लगा देना, नहीं वाला हो जाएगा। आओ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वाला देखते हैं। मुझे जाना ही पड़ेगा, मुझे जाना ही पड़ेगा। अब देखिए ऊपर था खाली पड़ेगा, नीचे भी वही है, लेकिन इसमें ही जुड़ गया, यानी जोर देकर, यानी फोर्स कर कर थोड़ा हो गया। इसके लिए पैटर्न बता देता हूं, इसके लिए पैटर्न लगाएंगे must have to, must have to. कितना सिंपल पैटर्न है और कितना बढ़िया, मस्ट हैव टू। अब आइए, मुझे जाना ही पड़ेगा, जोर देकर कह रहा है, तो सिंपली हम बनाएंगे I Must have to go, I must have to go, मुझे आना ही पड़ेगा। I must have to come, मुझे रोना ही पड़ेगा। I must have to cry, मुझे बोलना ही पड़ेगा। I must have to speak. अब आपको वीडियो को लाइक करना ही पड़ेगा, you must have to like the video. कर दो शेयर, कभी बाद में कर देना, अभी लाइक ठोक दो जल्दी से। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मुझे जाना पड़ सकता है। हम सभी को पता है कि जब भी किसी वाक्य के लास्ट में सकता है सकती आता है तो कैन आता है। वही चीज यहां भी आने वाली है, लेकिन इसमें सकता है सकती अकेला नहीं है, इसमें सकता है सकती के साथ यह पड़ सकता है, है पड़ सकता है, मुझे जाना पड़ सकता है, मुझे आना पड़ सकता है, तुम्हें बैठना पड़ सकता है। तो इसके लिए हम लगाएंगे can have to, can have to. और हां, अगर हम इसमें श्योरिटी में नहीं है तो हम इसमें मे का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हम एक काम करते हैं, क्योंकि ये जो सेंटेंस है ये 90% श्योरिटी में बनेगा ही नहीं, तो हम एक ही चीज का प्रयोग करेंगे मे हैव टू का, क्योंकि कैन और मे दोनों का मतलब सकता है सकती ही होता है। मे हैव टू। तो देखिए मुझे जाना पड़ सकता है, मैं ऐसा सोच रहा हूं, शायद बोल रहा हूं, तो मे हैव टू। तो सिंपली बनाएंगे I may have to go, I may have to go, मुझे जाना पड़ सकता है, तुम्हें आना पड़ सकता है, तैयार रहना, फोन कर दूंगा। You may have to come, उसे बोलना पड़ सकता है। He may have to speak, हमें खेलना पड़ सकता है। We may have to play. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुझे जाना पड़ सकता था। इस बार पड़ सकता है नहीं है, इस बार है पड़ सकता था, यानी अब बात हो रही है पास्ट की। मुझे जाना पड़ सकता था, हमें खेलना पड़ सकता था, उसे लड़ना पड़ सकता था। तो यहां पे क्या लगाएंगे, वैसे तो कैन का पास्ट कुड होता है, लेकिन क्योंकि हम आइडिया लगा रहे हैं ऐसा हो सकता था, तो हम मे का पास्ट लगाएंगे और वो है might have to, might have to, ये हो गया। अब जैसे मुझे जाना पड़ सकता था, हम सिंपली बना लेंगे I might have to go, I might have to go, तुम्हें आना पड़ सकता था। You might have to come, हमें बैठना पड़ सकता था। We might have to sit. अब एक बार जल्दी से रिवीजन करा देता हूं, काम हो जाएगा तमाम। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर एक कमाल की चार्ट देख रहे हैं। मुझे जाना पड़ रहा है, पड़ रहा है, इस एम आर के साथ having to, I am having to go. मुझे जाना पड़ता है, पड़ता है, पड़ती है, पड़ते हैं, has to, have to, I have to go. मुझे जाना पड़ रहा था, पड़ रहा था, वाजर के साथ having to, I was having to go. मुझे जाना पड़ा, पड़ा, पड़ी, पड़े, had to, I had to go. मुझे जाना पड़ेगा, पड़ेगा, पड़ेंगे, पड़ेंगे, will have to, I will have to go. मुझे जाना ही पड़ेगा जोर देकर, must have to, I must have to go. मुझे जाना पड़ सकता है, मे हैव टू, पड़ सकता है, I may have to go. मुझे जाना पड़ सकता था, पड़ सकता था, past, might have to, I might have to go. अब ये पड़ा, पड़, पड़, पड़ जितने भी आ रहे हैं ना, ये सारे आप इस चार्ट के जरिए बना लेंगे।
अब भैया ये तो आपने सीख लिया, अब आओ जल्दी से आपको एक छोटा सा होमवर्क दे देता हूं जिसके जरिए आप घर बैठे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इसे मैं इरेज कर देता हूं और आपको कुछ सेंटेंसेस देता हूं, और ये रहे आपके सेंटेंसेस। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर कुछ सेंटेंसेस देख पा रहे होंगे। इन सभी की इंग्लिश बनानी है और इनकी इंग्लिश ट्रांसलेशन आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर देनी है। मैं हर एक की ट्रांसलेशन चेक करूंगा, उनको हर्ट भी दूंगा, और अगर आप किसी की ट्रांसलेशन में कोई गलती देखते हैं तो प्लीज उनकी हेल्प कीजिए और उनकी, अ, मीनिंग, सही मीनिंग या सही ट्रांसलेशन उनके कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, आपका भी ज्ञान बढ़ेगा और उनकी मदद हो जाएगी। तो गाइज आज की क्लास में इतना ही। I am sure आपको मजा आएगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप और कुछ भी सीखना चाहते हैं ऐसे ही चीजों को तो प्लीज इस वीडियो को सबके साथ शेयर कर दीजिए, और हाँ सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब चैनल Sartaz Classes, जो कि एकदम फ्री है, फ्री बिल्कुल, जी हाँ, कोई चार्ज नहीं होता सब्सक्राइब करने का। यूट्यूब चैनल Sartaz Classes subscribe कर लीजिए और फ्री में ये सारा ज्ञान हासिल कर लीजिए। अब जाइए इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा, जाते जाते एक प्यारा मुच्चा टुच्चा सा लाइक देकर जाना।